तो आज हम बनाते हैं समोसे का आलू, कलकत्ता का फेमस, जिसको खा के मजा ही आ जाएगा।
तो आज बनाते हैं समोसे का चटपटा आलू, जिसको बनाने के लिए हम कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में तेल डालेंगे दो चम्मच। तेल हमको ज़्यादा नहीं डालना होगा। उसमें आधा चम्मच हम जीरा डाल देंगे। अब हम थोड़ी सी सौंफ डाल देंगे, थोड़ी सी कलौंजी डाल देंगे। आधा चम्मच डालना है, कलौंजी वन फोर्थ डालना है और आधा चम्मच धनिया डालना है। और इसमें तीन चार से पाँच हरी मिर्ची बारीक कटी हुई हम डाल देंगे, क्योंकि समय samose ka aloo बहुत चटपटा होता है, तीखा होता है, तो इसलिए हमको हरी मिर्ची का उपयोग ज़्यादा करना है। अब हम जिंजर गार्लिक पेस्ट डाल देंगे। सब डाल के चलाई ले। अब हम इसमें उबले हुए आलू डालेंगे। चार आलू केवल हम डाल रहे हैं, इससे ज़्यादा नहीं डाल रहे हैं। मैंने पहले से बॉयल करके रख दिए थे आलू को। आलू छील के आलू ठंडा हो गया है। अब हम इसमें सारा आलू डाल देंगे और गैस की फ्लेम स्लो रखेंगे, नहीं तो नीचे से हमारा मसाला जल जाएगा। इसको तीन से चार मिनट तक हम भूनेंगे। खड़ी धनिया डालने से समोसे में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, इसलिए मैंने खड़ी धनिया को डाला है। अब हम इसमें फ्रोज़न मटर डाल देंगे। अगर आपके पास वैसी मटर हो तो उसको उबाल के डालें। अब हम लाल मिर्चा डालेंगे, जिसे कहते हैं देगी मिर्च। देगी मिर्च हम इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि पहले हम हरी मिर्च डाल चुके हैं। अब हम आधा चम्मच धनिया का पाउडर डालेंगे। गैस की फ्लेम मेरी स्लो ही है, मैंने तेल ज़्यादा नहीं डाला है। अब हम चाट मसाला डालेंगे। चाट मसाला हमको ज़्यादा डालना होगा क्योंकि आलू हमको चटपटा बनाना है। इस प्रकार से अगर हम samose ka aloo बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा बनेगा। अब हम थोड़ा सा मैगी मसाला डाल दिए हैं, आधा चम्मच, ज़्यादा नहीं डाला है मैंने, थोड़ा सा डाला है। अब हम गरम मसाला डाल देंगे। गरम मसाला चाहे तो आप एक चम्मच डाल दें, लेकिन मैंने आधा चम्मच डाला है क्योंकि ऑलरेडी सब चीज़ें पड़ी हुई हैं तो बहुत ज़्यादा गरम मसाला डालने की ज़रूरत नहीं है। हमारा गला जलने लगेगा समोसा खाएंगे तो।
इसको हाई फ्लेम में नहीं भूनना है हमें मसालों को डाल के। अब इसमें थोड़ी सी मैंने अदरक ऊपर से डाल दिया है, हल्का सा आपका मन हो तो डालें। कसूरी मेथी क्रश करके डाल दिया है मैंने। अब हमने पुदीना की पत्ती डाल दिया है। धनिया हम सबसे बाद में डालेंगे, धनिया और नींबू। इस प्रकार से हमारा देखिए मसाले का आलू बेहतरीन बनके तैयार हो गया है। इससे इस आलू से अगर हम समोसा बनाएंगे, इस आलू को भर के, तो बहुत ही अच्छा बन के तैयार होगा। हलवाई से भी अच्छा बनेगा और बहुत ज़्यादा गरम मसाला नहीं है इसमें। अब हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। नमक मैंने काला और सादा दोनों मिला के रखा था, इसलिए दोनों नमक डाल दिया है। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा समोसे के आलू में। गैस की फ्लेम हमें लगातार स्लो ही रखनी है। समोसा मैं कल बनाऊंगी, आज मैंने आलू तैयार करके आप रेसिपी डाल दी है। इस प्रकार से एक बार समोसे का आलू ज़रूर तैयार करें। अब हम थोड़ी सी धनिया इसमें डाल देंगे और नींबू डाल देंगे। इस प्रकार से हमारा समोसे का आलू बनके तैयार है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, देखिएगा, समझिएगा। अच्छा लगे तो बनाइएगा, थोड़ा सा सपोर्ट कर दिया करिए अगर अच्छा लगे, ना अच्छा लगे तो डिसलाइक ही कर दिया करिए। कुछ मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very very much. हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अब समोसे के साथ मिलेंगे।